नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग ठीक ही होंगे। दोस्तों, आप लोग के सामने मैं होम थिएटर लेकर आया हूं, रितिका कंपनी का है ये। आप लोगों के सामने बताऊंगा कि यदि इस डेक का जो आगे का वॉल्यूम होता है, इसका कनेक्शन जो बोर्ड से टूट जाता है, जो पीछे हिस्से में लगा हुआ है, तो बिना इसके खोले हम कैसे जान पाएंगे कि कौन सा वायर कहाँ पे जोड़ा जाएगा। तो मैं यही वीडियो आपको बताऊंगा। तो पहले मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ।
Play by USB drive.
बाजा बिल्कुल ओके है, होम थिएटर ये। लेकिन क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि बिना आगे का हिस्सा खोले जानकारी नहीं हो पाता है कि कौन सा वायर हम कहाँ पर जोड़ेंगे जो वॉल्यूम का टूट जाता है। तो इसी के बारे में बताऊंगा मैं आपको। तो बिना देर किए हुए अपने वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ और मैं अपने कैमरे को सेटिंग में ला रहा हूँ ताकि अच्छी तरह से दिखाई देने पड़े, क्योंकि जब तक दिखाई नहीं देगा सही से जानकारी नहीं होगा। अब मैं एनालॉग मल्टीमीटर को वन के पे सेट करूँगा। तो वन के पे मैं सेट कर लिया हूँ, अब आपको मैं दिखाई दे रहा हूँ। अब मैं बता रहा हूँ जो बीस तीस के आईसी जो होती है, जो डबल चैनल के लिए होता है, जो छोटे छोटे दो स्पीकर लगता है, इसके लिए ऑडियो है, ये एक पीला रंग का है और एक हरा रंग का जो तार जुड़ा हुआ है, तो यहीं से ऑडियो निकलता है और एक यहाँ से और एक यहाँ से, तो पीला और हरा, तो यही दोनों है जो अंदर गया हुआ है। तो ये जो अंदर गया है, तो देखिए ये जो वायर है, तो सीधे इसके सौ के टोन के सीधे बीच में ये जुड़ा जाएगा, सीधे बीच में जोड़ा जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए यहीं पे जोड़ा जाएगा और एक यहाँ पे जोड़ा जाएगा। तो यही तार देखिए यहाँ पे जोड़ा जाएगा। और ये एक ग्राउंड है, ये देखिए ग्राउंड है, ये जो अंदर से आया हुआ है, ग्राउंड है ये। तो ये सीधे टोन के सीधे तीसरे नंबर पिन पे लास्ट में जोड़ा जाएगा। अब मैं बता रहा हूँ कि जो जो अंदर से वायर टूट जाता है, जो देखिए जो मैं छोड़ा रहा हूँ, तो हम कैसे जानेंगे कि ये वायर कहाँ पे जोड़ा जाएगा। तो आज मैं इसका डिक्लेयर कर दूंगा कि देखिए तीन तार होता है, तो कैसे इसको हम जोड़ेंगे। तो ये एनालॉग मीटर है जो मेरे पास रखा हुआ है, तो इसी से हम नाप कर बताएंगे कि देखिए कैसे ये ये पिन कहाँ पर जोड़ा जाएगा। अब मैं बूफर का टोन वॉल्यूम जो होता है बिल्कुल खोल चुका हूँ और मैं आगे आपको सौ के टोन दिखा रहा हूँ। देखिए इसको मैं बंद कर दे रहा हूँ। अब मैं इसको चेक करूँगा टोन के दो नंबर पिन पे और तीन नंबर पिन पे मैं मीटर का पोल लगा रहा हूँ। ये बिल्कुल सुई आगे की ओर जा रहा है और मैं इसको फिर अब ऑन कर रहा हूँ, खोल रहा हूँ। तो मैं अब आपको दिखा रहा हूँ वही पिन पे कि क्या बता रहा है। तो देखिए बिल्कुल हल्का सा सुई चला और यहाँ पे बिल्कुल सुई फास्ट हो गया, मतलब कि आगे बढ़ गया है। तो मैं इसे खोला हूँ और मैं इसको अब बंद कर दे रहा हूँ। तो जब से मैं बंद कर रहा हूँ इसे सुई कम हो जा रहा है। तो ऐसे ही आगे का जो वूफर का टोन लगा हुआ वॉल्यूम वाला, सेम वैसे ही आगे का मैं वॉल्यूम को किया हूँ जैसे मैं आपको दिखा रहा था। और ये है लाल पोल को मैं ग्राउंड में लगाया हूँ, हरे तार और पीले तार को मैं काले पोल में लगाया हूँ। तो ये दोनों चलेगा, जैसे जैसे मैं घुमाऊँगा आगे का वॉल्यूम को वैसे ही चलेगा। तो देखिए दोनों ही चल रहा है, मतलब कि आगे से खुला हुआ है। यदि मैं आगे से बंद कर दूंगा तभी बंद हो जाएगा। तो ये दोनों पिन है ऑडियो का। तो वॉल्यूम के छः टांग होती है, छः टांग में तीन तीन पिन होती है और तीन तीन पिन में बीच वाले में जोड़ा जाएगा ये पीला और हरा तार, और लास्ट वाला ग्राउंड में लगा दिया जाएगा जो सबसे किनारा होता है तीन नंबर पिन पे। तो अब मैं इसको प्लेट में जोड़ रहा हूँ पीला तार को, और ये भी जो हरा तार है इसको भी जोड़ रहा हूँ, और ये जो है ग्राउंड का है जीएनडी का, तो मैं इसको भी जोड़ दे रहा हूँ। तो ये देखिए ये चैनल इसके लिए बनाया गया है, दूसरा नंबर चैनल है ये, और ये पहला नंबर चैनल है ये, जो ग्रीन कलर का वायर है ये। तो इसका लाइन गया है यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ से जंपर गया है, और यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है एक यू एफ पचास वोल्टेज में, तो यहाँ पे जुड़ा गया है, और यहाँ से होकर के यहाँ बीस तीस के फर्स्ट नंबर पिन पे जुड़ा गया है। तो ये पहला चैनल है, और देखिए कैपेसिटर यहीं पे लगा हुआ है, यहाँ से क्रॉस हुआ है, और यहाँ पे देखिए लाइन गया है। अब मैं बता रहा हूँ दूसरे नंबर चैनल का, यहाँ पे भी बीस तीस का आईसी लगा हुआ है, और यहाँ भी फर्स्ट नंबर पिन से एक लाइन गया हुआ है, और यहाँ पे एक यू एफ पचास वोल्टेज कैपेसिटर लगा हुआ है, और यहाँ से होते हुए क्रॉस होकर के सीधे यहाँ पीला वायर जुड़ा गया है। तो ये है पहला या दूसरा चैनल का। तो ऐसे ही ये पहला नंबर का है और दूसरा नंबर का चैनल है ये, और ऐसे ही दोनों साइड का बजने के चैनल के लिए बनाया गया है। और यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ये फर्स्ट नंबर चैनल है, और नीचे वाला मैं नीचे वाला ये है, तो ये सेकेंड है ये। तो दो स्पीकर छोटे छोटे बजने के लिए होता है ये, तो इसका कनेक्शन ऐसे ही जोड़ा जाएगा। और जो अब कनेक्शन जो है बचा हुआ है, तो ये कैपेसिटर जो देखिए।
एक यू एफ पचास वोल्टेज का कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है, मैं आपको बता रहा हूँ। ये वाला, ये वाला आपको बता दिया हूँ। अब मैं इसको टाइट करूँगा पेच लगा करके। वीडियो समझ में नहीं आएगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, मेरे वीडियो में बनने के लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूँ और मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।